फीमेल्स की टॉप सीक्रेट आठ ऐसी जगहें जहाँ पे अगर आप उन्हें टच भी कर दो तो वो फुल एक्साइटेड हो जाती है। जी हाँ, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। हेलो दोस्तों, मैं हूँ आरोही और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए लाइक ज़रूर करना और जी हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। लड़कियां हिचकिचाती हैं, शर्माती हैं कुछ कहते हुए, बट वो चाहती हैं कि इन जगहों पर उन्हें टच के, यानी कि रोमांस एक लव टच होता है, कपल्स है तो उनके बीच में रोमांस और टच होना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि यही उनके प्यार को इंक्रीज़ करता है, बढ़ाता है। तो एट पार्ट्स ऑफ बॉडी में सबसे इम्पॉर्टेंट है उनकी हथेली, उनका आर्म, यानी कि अगर कोई भी जस्ट हाथ में ऐसे करके फिंगर टच करे या फिर रब करे हथेली को, तो ऐसा करने से ही लड़कियों में जो हार्मोन है वो एक्टिवेट हो जाता है और उन्हें आपका अटेंशन मिलने लगता है। इसीलिए कहा जाता है कि हथेलियों को टच कीजिए अगर आपको दिल तक पहुंचना है। नंबर टू है वो है lips. Hi, pink lips, pink lips. तो ऐसे जो पिंक लिप्स होते हैं ना, लिप्स सबसे सेंसिटिव पार्ट है। बात करें लिप्स के, तो लिप्स में टच करना या फिर जस्ट उसमें अंगुली फेरना ही काफ़ी होता है लड़कियों को एक्साइटेड करने के लिए और जी हाँ, उन्हें सेटिस्फाई करने के लिए। नेक्स्ट है पीठ के बीच का हिस्सा, यानी कि बैक, उनके बैकबोन का जो सेंटर है वहाँ पे जहाँ से वो जो है अपने ब्लाउज़ का हुक लगाती है, वहाँ का जो हिस्सा होता है ना, उन्हें अगर टच करने से वो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिविटी में आ जाती है, उत्तेजित हो जाती है और जी हाँ, उनके शरीर में ज़रा सा गुदगुदाहट होती है एंड वो हंसती भी हैं। ऐसा अगर कोई उन्हें टच करे तो उन्हें अच्छा भी लगता है। नेक्स्ट है नेक एरिया। नेक, लड़कियों की नेक पे किस करो या फिर उन्हें टंग से ज़रा सा ही आप अगर किस कर ले, टच कर ले, तो लड़कियां फुल क्रेज़ी हो जाती हैं। उन्हें कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है और वो उनके बॉडी का सबसे सेंसेशनल पार्ट होता है। तो कई जगह पे आपने देखा होगा कि नेक पे किस करते हैं। अगर आप टीवी पे कहीं पे भी देखते हैं रोमांटिक सीन चल रहा होता है, वहाँ पे देखते हैं कि नेक पे किस करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट है जांघों के बीच का हिस्सा, यानी कि उनकी थाइस के बीच का हिस्सा जो काफ़ी सेंसिटिव होता है। ड्यूरिंग इंटीमेशन बार बार टच करते रहने से सेंसेशन कंटिन्यू रहता है और वो काफ़ी एक्साइटेड भी होती है और सेटिस्फाई भी होती है। नेक्स्ट है स्कैल्प, यानी स्कैल्प को टच करने से उनके माइंड में रिलैक्सिंग हार्मोन एक्टिवेट होता है, जिनके वजह से ना वो काफ़ी रिलैक्स हो जाती है और उनका मूड जो है वो फ्रेश हो जाता है। और जी हाँ, उनका सेंसेशन जो है वो काफ़ी होता है अच्छा स्कैल्प में ही। अगर आप उनके बाल के बीच में अपना हाथ फेरें तो वो जो है काफ़ी जल्दी अपनी आंखें बंद करने लगती हैं और मूड बन जाता है उनका, रोमांटिक भी होता है स्कैल्प पे टच करना, बालों के अंदर टच करना, तो ऐसी सारी चीज़ें हैं आपके बीच में बॉन्डिंग को भी स्ट्रॉन्ग करती है। दोस्तों, इस वीडियो का इंटेंशन था आपके कपल के बीच में बहुत अच्छे से लव लाइफ को, आपके सेक्सुअल लाइफ को अ, अच्छे से बताना और अच्छे से अपनी लाइफ को हैप्पीली जीने के लिए आपको अपनी सेक्सुअल लाइफ को भी काफ़ी अच्छे से चलाना होता है। तो दोस्तों, कैसे लगी वीडियो ज़रूर लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.